बुंदेलखंड मेडिकल कॉलेज के प्रोफेसर डॉक्टर सर्वेश जैन ने प्रदेश के चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास सारंग को खुला पत्र लिखा है। पत्र में उन्होंने मेडिकल कॉलेजों में डिप्टी कलेक्टर बैठाने के सरकार के निर्णय का विरोध किया है। डॉक्टर सर्वेश ने पत्र को लेकर किसी भी तरह की कानूनी कार्यवाही करने के लिए मंत्री जी को फ्री हैंड दिया है। अपनी बेबाकी और चिरपरिचित अंदाज में एक बार फिर इंदौर के बुंदेलखंड चिकित्सा महाविद्यालय के चिकित्सा शिक्षा संघ के अध्यक्ष डॉक्टर सर्वेश जैन नजर आ रहे हैं। इस बार उन्होंने प्रदेश के चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास सारंग को पत्र लिखा है और बीच कोरोना काल में मेडिकल कॉलेजों में डिप्टी कलेक्टर बैठाने के सरकार के निर्णय को चुनौती दी है। दरअसल सरकार के पास एक प्रस्ताव विचाराधीन है, जिसमें वह प्रदेश के सभी सरकारी मेडिकल कॉलेजों में बेहतर प्रबंधन को दृष्टिगत रखते हुए डिप्टी कलेक्टर को जवाबदेही देने जा रहे हैं, जिसका डॉक्टर विरोध कर रहे हैं। डॉक्टर जैन का पत्र भी इसी संदर्भ में है। उन्होंने मंत्री विश्वास सारंग को संबोधित करते हुए लिखा है कि हम इतने दिन से मेडिकल कॉलेजों में डिप्टी कलेक्टर बैठाने का विरोध कर रहे हैं, लेकिन आप अपनी चिरपरिचित स्टाइल में आंदोलन पर ध्यान नहीं दे रहे हैं। आपकी इन अदाओं पर आपके समर्थक रीझते होंगे, हम लोग नहीं। यदि आपने ध्यान नहीं दिया तो हम आईएमए Madhya Pradesh एवं एमपी नर्सिंग होम एसोसिएशन के साथ कम से कम दो घंटे की काम बंद हड़ताल करेंगे। लेकिन फिर आप न्यायपालिका और मीडिया से शिकायत करने लगते हैं कि डॉक्टर कोरोना के बीच हिपोक्रेटिक ओथ भूल गए हैं। पत्र में मंत्री जी से कहा गया है कि आप जनता के सच्चे हितैषी हैं तो दो दिन के अंदर मीडिया के माध्यम से हमें मिलने का समय दें। डॉक्टर सर्वेश ने लिखा है कि मैं Madhya Pradesh शासन का अधिकारी हूं, लेकिन जो तनख्वाह मुझे शासन देता है उससे मेरी अभिव्यक्ति की आज़ादी नहीं खरीदी जा सकती। ये चिट्ठी पूर्णतः संविधान सम्मत है। यदि आपको बुरा लगता है तो आप किसी भी प्रकार की अनुशासनात्मक कार्यवाही कर सकते हैं। TIME8 Madhya Pradesh के लिए भोपाल से ब्यूरो रिपोर्ट।
मैं हूँ सीमा वर्मा और आप देख रहे हैं TIME8 Madhya Pradesh. अगर अब तक आपने TIME8 Madhya Pradesh को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसके साथ ही चैनल को लाइक, फॉलो और शेयर करना ना भूलें। हमें हमेशा इंतजार रहता है आपके कमेंट्स का।
बुंदेलखंड मेडिकल कॉलेज के प्रोफेसर डॉक्टर सर्वेश जैन ने प्रदेश के चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास सारंग को खुला पत्र लिखा है। पत्र में उन्होंने मेडिकल कॉलेजों में डिप्टी कलेक्टर बैठाने के सरकार के निर्णय का विरोध किया है। डॉक्टर सर्वेश ने पत्र को लेकर किसी भी तरह की कानूनी कार्यवाही करने के लिए मंत्री जी को फ्री हैंड दिया है। अपनी बेबाकी और चिरपरिचित अंदाज में एक बार फिर इंदौर के बुंदेलखंड चिकित्सा महाविद्यालय के चिकित्सा शिक्षा संघ के अध्यक्ष डॉक्टर सर्वेश जैन नजर आ रहे हैं। इस बार उन्होंने प्रदेश के चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास सारंग को पत्र लिखा है और बीच कोरोना काल में मेडिकल कॉलेजों में डिप्टी कलेक्टर बैठाने के सरकार के निर्णय को चुनौती दी है।
दरअसल सरकार के पास एक प्रस्ताव विचाराधीन है, जिसमें वह प्रदेश के सभी सरकारी मेडिकल कॉलेजों में बेहतर प्रबंधन को दृष्टिगत रखते हुए डिप्टी कलेक्टर को जवाबदेही देने जा रहे हैं, जिसका डॉक्टर विरोध कर रहे हैं। डॉक्टर जैन का पत्र भी इसी संदर्भ में है। उन्होंने मंत्री विश्वास सारंग को संबोधित करते हुए लिखा है कि हम इतने दिन से मेडिकल कॉलेजों में डिप्टी कलेक्टर बैठाने का विरोध कर रहे हैं, लेकिन आप अपनी चिरपरिचित स्टाइल में आंदोलन पर ध्यान नहीं दे रहे हैं। आपकी इन अदाओं पर आपके समर्थक रीझते होंगे, हम लोग नहीं। यदि आपने ध्यान नहीं दिया तो हम आईएमए Madhya Pradesh एवं एमपी नर्सिंग होम एसोसिएशन के साथ कम से कम दो घंटे की काम बंद हड़ताल करेंगे। लेकिन फिर आप न्यायपालिका और मीडिया से शिकायत करने लगते हैं कि डॉक्टर कोरोना के बीच हिपोक्रेटिक ओथ भूल गए हैं। पत्र में मंत्री जी से कहा गया है कि आप जनता के सच्चे हितैषी हैं तो दो दिन के अंदर मीडिया के माध्यम से हमें मिलने का समय दें। डॉक्टर सर्वेश ने लिखा है कि मैं Madhya Pradesh शासन का अधिकारी हूं, लेकिन जो तनख्वाह मुझे शासन देता है उससे मेरी अभिव्यक्ति की आज़ादी नहीं खरीदी जा सकती। ये चिट्ठी पूर्णतः संविधान सम्मत है। यदि आपको बुरा लगता है तो आप किसी भी प्रकार की अनुशासनात्मक कार्यवाही कर सकते हैं। TIME8 MADHYAPRADESH के लिए भोपाल से ब्यूरो रिपोर्ट।
मैं हूं सीमा वर्मा और आप देख रहे हैं TIME8 MADHYAPRADESH। अगर अब तक आपने TIME8 MADHYAPRADESH को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसके साथ ही चैनल को लाइक, फॉलो और शेयर करना ना भूलें। हमें हमेशा इंतजार रहता है आपके कमेंट्स का।